दोस्तों, अगर दूसरे पहलू में हम बात करते हैं क्या हमें करना चाहिए जिससे हमें एक healthy ear मिल सके। नंबर वन, healthy डाइट। दोस्तों, हमारे ear के लिए जो हमारी नर्व्स होती हैं, जो हमारा सुनाई का सिस्टम होता है, जो हमारा आंतरिक ear है, उसके लिए कुछ विटामिन्स, कुछ minerals like potassium, zinc, magnesium, ये असेंशियल एलिमेंट हैं उसको healthy रखने के लिए। इसलिए हमें विटामिन सप्लीमेंट्स, विटामिन की डाइट्स, स्प्राउटर्स, आपके जो है ड्राई फ्रूट्स, ये आपको फ्रिक्वेंटली डाइट में लेने चाहिए। नंबर दो, रेगुलर ear चेकअप्स। दोस्तों, अगर किसी के ear में प्रॉब्लम होती है तो, तो अगर आपको ध्यान हो तो वो एक दिन में नहीं होती, इट विल टेक टाइम, उसको स्नेह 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 वो प्रॉब्लम होती है। अगर आप में रेगुलर ear चेकअप की हैबिट्स है तो आपकी वो प्रॉब्लम बहुत इनिशियल स्टेज पे जो है वो क्योर की जा सकती है। इसलिए जहाँ पे एक अच्छी फैसिलिटी हो, जहाँ पे ऑटो एंडोस्कोपी हो, यानी आपको एंडोस्कोप से ear का चेकअप कर सकें और हमें ये पता लगे कि आपका पर्दा ठीक है। और दूसरा इम्पोर्टेंट चीज़ है रेगुलर ऑडियोमेट्री टेस्ट। स्पेशली दोस्तों 45 की एज के बाद में आपको रेगुलर ऑडियोमेट्री टेस्ट कराना चाहिए साल में एक बार, जिससे हमें ये पता लगे हमारा हियरिंग का सिस्टम जो है ठीक है, अगर कम है तो वो बहुत ज़्यादा डाउन तो नहीं जा रहा, कांस्टेंट है कि नहीं। एंड उस ऑडियोमेट्री की रिपोर्ट को आपको संभाल के रखना चाहिए जिससे हम उसको आगे कंपेयर कर सकें। दोस्तों, एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है उसके प्रिवेंशन के लिए, जो हमारे डिलीवरी होती है, जो हमारा न्यूबॉर्न होता है, उसमें आजकल एक ओ ए ई करके एक टेस्ट होता है, तो तुरंत वो जन्म के बाद उसी टाइम एक कंप्यूटराइज टेस्ट से ये पता लगा लिया जाता है कि हमारा बच्चे का सुनाई का सिस्टम है कि नहीं, जिससे आने वाले टाइम में उसको कोई प्रॉब्लम हो तो शुरुआती अवस्था में उसको हम ठीक करें। Number three, control chronic disease. दोस्तों, हमारे देश में ब्लड प्रेशर एंड डायबिटीज़ बहुत कॉमन है। दोस्तों, ये दोनों ऐसी चीज़ हैं जो एक healthy ear के दुश्मन हैं, हमारी हियरिंग के दुश्मन हैं। इसलिए आपको DOCTOR की सलाह के अनुसार अगर आपको ब्लड प्रेशर है, आपको डायबिटीज़ है, टाइम टू टाइम उसका प्रॉपर कंट्रोल अगर आपका रहेगा तो आपके ear में प्रॉब्लम नहीं होगी। अदरवाइज़ आपका जो है बहुत छोटा सा इन्फेक्शन भी बड़ा इन्फेक्शन का रूप ले लेगा अगर आपका डायबिटीज़ कंट्रोल नहीं है, अगर आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं है तो कान के अंदर साई साई आवाज़ आना स्टार्ट हो जाती है और हमारी जो है हियरिंग भी डिक्रीज हो जाती है। नंबर फोर्थ अगर हम बात करते हैं दोस्तों, जो फाइनली जो हमारा ear के अंदर कोई पैथोलॉजी है, अगर DOCTOR ने बताया कि पर्दे में छेद है, पर्दा चिपका हुआ है और उसके अनुसार उसका ट्रीटमेंट सर्जिकली है, उसने एडवाइस किया है, दोस्तों उसमें डिले नहीं करना चाहिए। बिकॉज अगर आपने उसमें डिले किया तो स्नेह स्नेह हमारा कान डैमेज हो जाएगा और एक ऐसी स्टेज में जब आप उसका इलाज कराओगे, जब वो जो डैमेज है वो भी आपका जो है वापस नहीं आएगा। इसलिए अगर आपके कान के पर्दे में छेद है, कोई हड्डी गली हुई है, व्हाट जो भी DOCTOR ने बताया है, उसका सर्जिकली ट्रीटमेंट टिम्पेनोप्लास्टी और मैस्टोइडेक्टोमी सर्जरी के माध्यम से हार्डली वो एक या डेढ़ घंटे की सर्जरी होती है। और आजकल तो दोस्तों ऐसी फैसिलिटी है जिससे दूरबीन से भी वो संभव है, पीछे कान के चीरा लगाना भी ज़रूरी नहीं है और प्रॉपर दूरबीन से वो कान का पर्दा जो है वो लग जाता है, और जिससे आने वाले टाइम में हमारा हियरिंग डाउन नहीं होता, हमारा ear का और लॉस नहीं होता और अनेक ऐसे दुष्परिणाम से हमें बचा जा सकता है। And the fifth important thing, avoid running nose and you should have a healthy nose. दोस्तों एक healthy ear के लिए मैंने पहले भी बताया, healthy नोज़ का होना बहुत ज़रूरी है। आपके नोज़ में जो भी प्रॉब्लम है, आपका रनिंग नोज़ रहता है, आपका नेज़ल ब्लॉकेज है, आपके नोज़ की कोई विकृति है, इनको अगर कोई सर्जिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत है तो चाहे सेप्टोप्लास्टी हो चाहे राइनोप्लास्टी हो, उसको हमको उचित समय पे कराना चाहिए। आपको एलर्जी है, मेडिकल मैनेजमेंट लेना चाहिए। अगर आपका नोज़ healthy नहीं है दोस्तों, आने वाले समय में कभी ना कभी वो हमारे ear को अफेक्ट करेगा, ये हंड्रेड परसेंट बात है। इसलिए हमें अगर उसका रूट कोज है, हमारा नोज़ की पैथोलॉजी है, प्रॉब्लम है, अगर हमने उसको ट्रीटमेंट लिया तो हो सकता है आने वाले टाइम में हमारे नोज़ ear में कोई प्रॉब्लम भी नहीं हो। So friends, I think this information regarding a healthy ear, कैसे हम हमारा healthy ear रख सकते हैं, is useful for you. And if you have your any query, any आपका कोई भी सवाल है, आप मेरे comment बॉक्स में डाल सकते हैं। एंड जाते जाते वीडियो को, यूट्यूब चैनल को subscribe करना एंड बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। And thank you for watching.